So hello guys welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करने वाले हैं Poco X6 Pro versus Redmi Note 13 Pro का फुल कंपैरिजन करके बताने वाला हूं कि आपके लिए कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट रहने वाला है। अगर आप जो है गेमिंग देख रहे हो या फिर आप कैमरा वाइज फ़ोन चूज़ करना चाह रहे हो तो आपको इस वीडियो में सॉल्यूशन मिल जाएगा कि आपको कौन सा फ़ोन पिक करना चाहिए। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप भी एक काम कर सकते हो, हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। So without waste of time so let's start इस video. So guys first of all अगर हम डिज़ाइन के बारे में बात करें तो poco x6 pro आपको बैक के साइड में प्रीमियम वेगन लेदर डिज़ाइन के साथ आता है, जो कि लुक्स वाइज काफ़ी प्रीमियम निकल के आता है। अगर मैं redmi note 13 pro के बारे में बात करूं तो यहाँ पे आपको वैगन लेदर डिज़ाइन नहीं देखने को मिलता है, बट आपको finish matte glass finish design देखने को मिलता है, जो कि अपने आप में एक प्रीमियम डिज़ाइन देता है। तो वैसे आपका ओपिनियन है कि आपको वैगन लेदर डिज़ाइन पसंद आता है या फिर ग्लास डिज़ाइन, तो अपना ओपिनियन जो कमेंट करके बिल्कुल बताना। वैसे डिज़ाइन वाइज दोनों ही फ़ोन बहुत ही प्रीमियम निकल के आता है। सो गाइस नेक्स्ट अगर हम डिस्प्ले के बारे में बात करें तो poco x6 pro में आपको 6.67 इंच का 120 हर्ट्ज 1.5 के AMOLED display देखने को मिलता है। अगर मैं वेजल्स के बारे में बात करूं तो दोनों ही फ़ोन में आपको ना के बराबर वेजल्स देखने को मिलते हैं। अगर इसी के साथ मैं रेडमी के डिस्प्ले के बारे में बात करूं तो यहाँ से भी आपको 6.67 इंच का 120 हर्ट्ज एडेप्टिव 1.5 के AMOLED display देखने को मिलता है। तो वैसे डिस्प्ले जो है गाइस दोनों का ही सिमिलर मिलता है और वेजल जो है डिस्प्ले के ऊपर वो बहुत ही कम है, तो आपको गेमिंग का भी एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया आता है और कंटेंट वॉच करने में एक प्रीमियम सा फील देता है। और यहाँ पे डिस्प्ले में कलर वगैरह से भी बहुत ही स्मूथ निकल के आते हैं। तो डिस्प्ले का दोनों का ही सिमिलर है। सो गाइस नेक्स्ट अगर हम प्रोसेसर के बारे में बात करें तो poco x6 pro में आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 8300 अल्ट्रा प्रोसेसर देखने को मिलता है। इसी के साथ अगर मैं अंतुतु स्कोर के बारे में बात करूं तो इसमें आपको मिलियन तक का अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है, जहां से आपको 1.4 मिलियन अंतुतु स्कोर निकल के आता है। तो अप्रोक्सीमेटली आपको परफॉर्मेंस पता चल गया होगा कि कितना बेटर यहाँ से poco x6 में निकल के आता है। तो इसी के साथ अगर मैं रेडमी के प्रोसेसर के बारे में बात करूं तो यहाँ से आपको स्नैपड्रैगन का सेवन जेन टू का प्रोसेसर देखने को मिलता है। अगर मैं अंतुतु स्कोर के बारे में बात करूं तो यहाँ से आपको फाइव लाख एट्टी नाइन थाउजेंड के आसपास अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है। सो, अगर आप गेमिंग करते हो, आप एक गेमिंग फ़ोन देख रहे हो तो पोको काफ़ी बढ़िया आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस बेटर दे सकता है एज़ कंपेयर टू रेडमी, क्योंकि आपको यहाँ पे अंतुतु स्कोर भी मिलियन तक का निकल के आता है। सो अगर आप गेमिंग करते हो तो आप मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे like C O D mobile, PUBG, B G M I सब खेल सकते हो, लैग बिल्कुल नहीं करेगा। और हिट का जो प्रॉब्लम है, अगर आप कंटिन्यू गेमिंग करते हो, हार्ड गेमिंग कर रहे हो, तब पर भी आपको बढ़िया से भी कोई सा भी आपको हिट का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है। सो गेमिंग के मामले में और डे टू डे लाइफ में भी मामले में बहुत ही अच्छा पोको एक्स सिक्स निकल के आ रहा है। वैसे रेडमी का भी फ़ोन बहुत ही अच्छा है, यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस भी अच्छा मिल रहा है। अगर आप नॉर्मली टास्क कर रहे हो, जैसे आप इंस्टा फेसबुक ये सब डेली यूज़ के लिए करना चाह रहे हो, तो यहाँ से भी आपको बढ़िया परफॉर्मेंस निकल के आता है रेडमी में भी। बट भाई पोको वाले के बोलना पड़ेगा कि ये काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस इन्होंने प्रोवाइड किया है poco x6 pro में। वैसे दोनों के परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। सो गाइस नेक्स्ट अगर हम कैमरा के बारे में बात करें तो poco x6 pro में आपको रियर कैमरा वो 64 मेगापिक्सल का OIS camera देखने को मिलता है, प्लस 8 मेगापिक्सल का आपको सेकेंडरी कैमरा प्लस 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और फ्रंट में आपको सेल्फी कैमरा वो 16 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। इसी के साथ अगर हम रेडमी के कैमरा के बारे में बात करें तो इसमें आपको डबल सेंचुरी मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। मीन्स रेडमी में आपको 200 मेगापिक्सल का OIS camera देखने को मिलता है, प्लस 8 मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा और प्लस 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। इसी के साथ अगर मैं सेल्फी के बारे में बात करूँ तो फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। सो गाइस कैमरा के मामले में रेडमी एक स्टेप आगे निकल के आ रहा है, क्योंकि आपको यहाँ से 200 मेगापिक्सल का रियर कैमरा देखने को मिलता है। वैसे दोनों ही फोन में बहुत ही अच्छा सा पोर्ट्रेट सब फोटो निकल के आता है, लो लाइट में भी अच्छा सा क्लिक करता है और अल्ट्रा में भी आप बढ़िया से यूज़ कर सकते हो फोटोग्राफी। सो फोटो के मामले में, कैमरा के मामले में दोनों ही फोन काफ़ी बढ़िया निकल के आ रहा है। सो वैसे अगर आपका फर्स्ट प्रायोरिटी कैमरा है तो आप डेफिनेटली जो रेडमी के साथ जा सकते हो, बट पोको में भी आपको बहुत ही अच्छा कैमरा देखने को मिलता है। ऑल राइट, अगर हम बैटरी के बारे में बात करें तो पोको में आपको 5000 थाउजेंड एमएएच का बैटरी देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। इसी के साथ रेडमी आपको 5100 का बैटरी देखने को मिलता है। इसी के साथ अगर मैं ब्राइटनेस के बारे में बात करूं तो दोनों ही फोन में आपको 1800 निट्स तक का ब्राइटनेस देखने को मिलता है। मीन्स अगर आप सनलाइट में भी फोन यूज करोगे तो बढ़िया से विजिबिलिटी यहाँ पे देता है, तो बहुत ही बढ़िया ब्राइटनेस प्रोवाइड किया गया है। ऑल राइट, नेक्स्ट अगर हम ओएस के बारे में बात करें तो रेडमी में आपको out of the box Android 13 का एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है। इसी के साथ अगर हम पोको के बारे में बात करें तो यहाँ से आपको out of the box Android 14 देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी बढ़िया एंड्रॉइड आपको यहाँ से प्रोवाइड किया गया है। और दोनों ही फोन में आपको थ्री ईयर का Android update plus four year का सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिल जाता है। So guys final and last price के बारे में बात करें तो दोनों ही फोन आपको अंडर 25000 देखने को मिल जाता है। तो आपके नीड्स के हिसाब से डिपेंड करता है कि आपको किसके साथ जाना चाहिए। सो अगर आपको बढ़िया परफॉर्मेंस चाहिए, आप गेमिंग के लिए फ़ोन देख रहे हो तो डेफिनेटली आपको जो है पोको के साथ जाना चाहिए। अगर आपको बढ़िया कैमरा चाहिए, बढ़िया फोटोग्राफी करना है तो आप जो है डेफिनेटली रेडमी के साथ जाओ। वैसे आपको इन दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया अपना ओपिनियन कमेंट करके बिल्कुल बताना। और अगर कोई भी क्वेरी हो कमेंट करो, मैं यहाँ से बिल्कुल रिप्लाई करूँगा। सो आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे इंटरेस्टिंग सब वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, thank you.